Hey guys, welcome back to my YouTube channel Advanced Tech आज मैं आपके लिए एक बहुत इंपोर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ यह आप देख सकते हैं कि मेरी गाड़ी का जो कलच का पैडल है वो उपर नहीं आ रहा कलच का पैडल इसलिए उपर नहीं आज इसका जो कलच सिलेंडर है वो थोड़ा फाल्टी हो गया हलाकि मेरी गाड़ी बिल्कुल ओके चल रही है कोई दिक्कत निया पिकप बिल्कुल ओके है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि हम घर पर इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं यह स्प्रिंग मैंने मोटर सैकल रुपेर शॉप से 20 रुपीज का भाय किया है और इसकी दोनों साइड मैंने आयरेन की जो हाइड वायर है उसको प्लायर से टर्न करके हुक्स बना दी है और जो काड़ी का कलच सिलेंडर है अगर आप उसको इंस्टेंट रिप्लेस नहीं क प्राब ना हो तो यह जो स्प्रिंग है यह स्प्रिंग इतना हाड नहीं है आप देख सकते हैं कि इसको मैं थम से स्ट्रेच कर रहा हूं और यह स्ट्रेच हो रहा है और आपको मैं दिखा देता हूं कि आप देख सकते हैं कि मैं इसको पुल कर रहा हूं यह पुल हो रहा है और आपका जो clutch का paddle है वो बिल्कुल भी इतना hard नहीं होगा आपको कुछ फर्क महसूस नहीं होगा और मैं आपको जुरूर update करूँगा कि same clutch cylinder के साथ मैंने कितने महीने गाड़ी को चलाया तो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे हमने spring को fit करना है clutch paddle के उपर तो यह clutch का paddle है आप देख सकते हैं और यह जो इसकी pin है आप सामने देख रहे हैं यह pin है यहाँ पे एक side जो spring की hook है उसको मैं यहाँ पर लगाऊँगा और जो दूसरी side की hook है उसको मैं आप देख सकते हैं उपर यहाँ पे इसमें लगा दूँगा और जो spring है इसके उपर बिल्कुल fix हो जाएगा spring को मैंने attach कर दिया है जहां मैंने आपको दिखाया था कि clutch pedal के उपर जो pin है वहाँ पर एक side पर मैंने spring को इसके साथ attach कर दिया और दूसरी side मैंने उपर जो मैंने आपको plastic body दिखाई थी उसके साथ attach कर दिया आप देख सकते हैं कि spring लगाने के बाद जो clutch का pedal है वो completely उपर आ रहा है और अगर आपकी गाड़ी में भी कुछ ऐसी problem है तो आप spring लगा के इसको fix कर सकते हैं और ऐसे बिल्कुल ना चलाएं clutch plates खराब हो जाएंगी और अगर spring लगाने के बाद भी आपका clutch pedal उपर नहीं आ रहा है तो आपको clutch का cylinder replace कराना पड़ेगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को subscribe करें साथ में बेल आईकोन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो को notification आपके पास सबसे पहले पहुंचें